नकली हीरा बेशने की फिराक में दो आरोपियों को चावनी पुलिस ने गिरफतार किया जांजगिर निवासी जितेज गिरी और खलारी निवासी डेरहा राम जांग्रे दोनों ही नकली हीरा बेचने की फिराक में पावर हाउस इस्थित ज्वेलरी शॉप में पहुँच कर ज्वेलरी शॉप के संचालक को जहांसे में लेने का प्रयास किया मुगबिर की सूचना पर छाउनी पुलिस ने मौके से गिरफतार किया आरोपियों के पास से हीरे जैसे दिखने वाले सिंथेटिक डैमन के करीब साथ पीस उनके पास रखे हुए थे उसे बेचने के लिए ज्वेलरी शॉप संचालक से बात किया संचालक ने दोनों आरोपियों से आईडी कार्ड की डिमाण की आईडी देखने पर उन्हें संदे हुआ कि दोनों का निवास भिलाई के बाहर है तब उन्होंने चावनी पुलिस को सूचना दी पुलिस ने आरोपियों को पकड़ने के लिए एक टीम बनाई मुखबीर की सूचना पर दोनों को पकड़ा गया आरोपियों से पूछताच करने पर सुचकार किया कि नकली हीरा पत्थर को बेचने आरोपी ज्वेलरी शौप पहुँंचे थे हीरे जैसे दिखने वाला हीरा नहीं है बलकि पत्थर है जिसे समाने रूप से देखने पर हीरा ही दिखता है पुलिस ने बताये कि हीरा बरामत के बाद पुलिस ने उसे जाचने के लिए रैपुर भेजा था जहां से पाँच घंटे तक मानक की जाच की गई लेकिन हीरे जैसे दिखने वाला हीरा नहीं था बलकि उसका टुकड़ा है दोनों आरोपी उसे बेच कर रुपे कमाने के चक्कर में थे सिंथेटिक डैमन की कीमत करीब डेड़ लाक रुपे आखी गई है दोनों आरोपियों को पुलिस ने गिरफतार कर विवेच नाम में जुट गई है वह अपने पास में आईडी भे रखे हुए लगे जोर्णस के मालक सी है बोले कि हम कुछ हीरा रखे हुए है बेचना चाहे है पर आसी दो बात के लिए नेकिन हीरा नहीं यह यह मायनिंग वाला हीरा नहीं को बनाए गया है इसके बात फिर जहांच के दराना आसा पाया है कि हीरा बथा कि असा बेचनी के उसका तरह जाड़ी है और इके खिलाब में पूलिस ने चारसो भी स्पांसो जागा ज़िए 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 थरीका प्याच के लिए चाहुटिस दव्लार के लिए किया गया है